तो दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है मत्ती की पुस्तक, उसका छठा अध्याय और उसका पहला वचन। वचन कहता है, सावधान, तुम अपनी धार्मिकता के कार्य मनुष्यों को दिखाने के लिए ना करो, अन्यथा अपने स्वर्गीय पिता से कोई भी प्रतिफल प्राप्त ना करोगे। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, यहूदी लोग अपने सारे धार्मिकता के कार्य उद्धार पाने के लिए करते थे। वो नहीं जानते थे कि उद्धार क्या है। वो भक्ति का भेष तो धारण करते थे, लेकिन भक्ति की शक्ति को नहीं समझते थे। हालेलुया। पिता परमेश्वर ने जब हमारा उद्धार किया है, उसने हमारी आत्मा को जिंदा किया, उसने हमारी उसने हमारी आत्मा पर अपनी आत्मा को उड़ेला है, उसने अपना मन हम में दिया है और वो चाहता है उस मन के द्वारा हम पूरी ईमानदारी के साथ परमेश्वर को दिखाने के लिए अपने जीवन के सारे कार्य करें, परमेश्वर की प्रशंसा के लिए हम अपने जीवन को निभाएं, अपने जीवन को बिताएं। हालेलुया। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम समाज को, मनुष्य को दिखाने के लिए अपने धार्मिक कार्य को करते हैं। अगर हम समाज को या मनुष्य को प्रसन्न करने के लिए अपने धार्मिक कार्य को करेंगे तो हम मनुष्य से ही प्रतिफल पाएंगे, परमेश्वर से प्रतिफल नहीं पाएंगे। अगर हमारा प्रतिफल परमेश्वर की ओर से है तो हमारे जीवन का हर कार्य परमेश्वर के लिए होना चाहिए। जब हम कोई भी काम करें तो हम ये जांचें कि क्या ये काम परमेश्वर की महिमा के लिए है। मेरा कोई भी पल, मेरा कोई भी समय, मेरा कोई भी मौसम परमेश्वर की महिमा के लिए ही बिताया जाना चाहिए। हालेलुया। हम कोई भी, क्योंकि हम परमेश्वर के हैं, हम परमेश्वर के खरीदे हुए हैं, हम परमेश्वर के हैं, हम अपने नहीं हैं। हालेलुया। इसलिए हमें अपने लिए कोई भी महिमा का काम नहीं करना है, हमें अपनी प्रशंसा के लिए कोई काम नहीं करना है कि दुनिया हमारी प्रशंसा करे। हालेलुया। हमारे जीवन से महिमा परमेश्वर की हो। हालेलुया। इसलिए वो कहता है, मत्ती 5:16 कहता है कि तुम्हारा प्रकाश मनुष्यों के सम्मुख इस प्रकार चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देखकर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में है महिमा करें। हालेलुया। कितना सुख हमें मिलता है जब हमसे लोगों को पता लगे कि हमारा पिता कौन है, जब हम यीशु बनकर लोगों को बताएं कि हमारा पिता कौन है। हालेलुया। और हमारे कामों से, हमारे चलने से, हमारे बात करने से, हमारे बैठने से, हमारे हर काम से परमेश्वर की महिमा हो। हालेलुया। Praise the Lord. अद्भुत है। लेकिन यिर्मयाह नबी थोड़ा सा यहाँ संकुचित है, उसके अंदर भय है। और यिर्मयाह नबी सत्रह का सात में, सत्रह का नौ में कहता है, मन तो सब वस्तुओं से अधिक धोखेबाज होता है और असाध्य रोग से ग्रसित है, उसे कौन समझ सकता है।
यस, हम कभी-कभी मन के बहकावे में अपने जीवन को बिताते हैं। हमारा मन हम पर काबू करता है और हम मन के मुताबिक अपने जीवन को बिताते हैं। लेकिन यहाँ पर परमेश्वर ने हमारी आत्मा को जिंदा किया है। हम अपनी आत्मा के अनुसार परमेश्वर की महिमा करें। हम अपनी आत्मा के कार्यों के द्वारा उस मन को अपने जीवन का राजा ना बनाएं। हम अपनी आत्मा को अपने जीवन का राजा बनाएं, जिस आत्मा को परमेश्वर ने जिंदा किया है और जो आत्मा श्रेष्ठ है। हालेलुया। तभी हम परमेश्वर की महिमा के अनुसार चल सकते हैं, तभी हम परमेश्वर की इच्छा को जान सकते हैं, तभी हम परमेश्वर की इच्छा को अपने जीवन में सिद्ध कर सकते हैं और परमेश्वर के दास, परमेश्वर के संतान कहला सकते हैं। हालेलुया। तो दोस्तों, प्रार्थनाओं में अद्भुत शिफा है, उसके नाम में शिफा है। और जो हमें काम कर रहे हैं, जो हमें जीवन दिया है परमेश्वर ने, वो अनुग्रह के द्वारा परमेश्वर का आशीष है। हालेलुया। तो उस अनुग्रह को हम ना भूलें और परमेश्वर की महिमा को अपने जीवन से व्यक्त करें। अपने जीवन के हर काम से परमेश्वर की महिमा को व्यक्त करें और जांचें कि हमारा हर कार्य परमेश्वर की महिमा कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हालेलुया। चाहे वो हमारे घर में हो, चाहे वो कलीसिया में हो, चाहे हमारा बाहर का जीवन हो, लेकिन हर प्रकार का काम परमेश्वर की महिमा के लिए हो। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद तेरे इन वचनों के लिए। परमेश्वर, हम अपने आप को हर पल जांचें, हर पल तेरे योग्य बनाएं। हमारा जीवन का कोई भी पल ऐसा ना बीते जो तेरी महिमा ना करे, क्योंकि तू महिमा के योग्य है, तू विश्वास के योग्य है, तू सर्वशक्तिमान है, तू राजाओं का राजा है, तू प्रभुओं का प्रभु है। धन्यवाद देते हैं सुनने वाले, सुनने वाले भाई बहनों के लिए। तेरा आशीष, बुद्धि और ज्ञान मांगते हैं और समझ मांगते हैं और ऐसा आशीष मांगते हैं कि हम कभी ना भटकें और तेरे ही अनुसार अपने जीवन को बिताएं। धन्यवाद। हालेलुया।